आज एकादसी है, एकादसी की दिन प्रभुपाद जी का लीला मिर्त से देव पढ़ा जाता है। तो शिल प्रभुपाद लीला मिर्त दितिय भायत का, पेज नमबर 184, तो यह आज मुझे आश्र मिला प्रभुपाद जी का लीला मिर्त पढ़ने के लिए। आप सब आसिर बात दीजे, मारे प्रभुजी, तमाल प्रभुपाद जी को भागवतम से कम सम्मान नहीं देना चाहिए। जैसे हम भागवतम सुनने आते हैं, आएसे प्रभुपाद जी का लेला मिर्त सुनने के लिए आतुर होना चाहिए, आना चाहिए। क्योंकि एक आदशी के दीन ही सुनने को मिलता है। प्रभुपाद जी के पास श्रीमान कुमार नाम की एक ब्यक्ति जो कभी-कभी लंदन के मंदिर में रहते थे। प्रभुपाद के पास अनेक प्रस्न लेकर आये। उन्होंने कहा कि वे इसकौन के लिए कार्य करना चाहते हैं। कि उन्हें भारत में अपनी मा को भेजने के लिए पैसे चाहिए थे। प्रभुपाद ने कहा। नहीं हमारे लोग 24 घंटे कारे बिना एक पाई लिए करते हैं। स्रीमान कुमार ने इसकौन में सुधार लाने की भी बात की। उन्होंने कहा कि भक्तों को विद्वान बनने के लिए अधिक अध्यन करना चाहिए। विशेशकर संस्कृती का। प्रभुपाद ने अपनी अस्वाहमती जताई। उन्होंने कहा जिस चीज की हमें जरूरत है वह है समर्पन। मैं कोई बड़ा संस्कृत का विद्वान नहीं हूँ। फिर भी मैं काम चला रहा हूँ। और विद्वान भी मानते हैं कि ठीक चल रहा है। मेरे गुरू महराज के गुरू महराज, गौर किशुर दाजबाबाजी महराज, निरक्षर थे। तो भी उनकी शिष्वक्ति सिधान, सरसती, प्रहुपाद, अपने समय के सबसे बड़े विद्वान थे। लेकिन जब गौर किशुर बोलते थे, तो वे विशुद्ध सास्त्र से बोलते थे। हमारा सिधान यह नहीं है कि कोई चीज सिखने में समय लगाएं, विशेशक्य बनें और तब प्रचार करें। किन्तु आप जो कुछ भी जानते हैं उसका प्रचार कीजिए। प्रात्य की कथा सायंकालीन कच्छा और यदि वे मेरी पूस्तकें पढ़ते हैं तो वे परियाप्त होगा। एक दिन भक्त गण प्रभुपात के पास किसी समाचार पत्र की कत्रन लाएं जिसमें आक्सफोर्ड के एक प्रोफेशर डॉक्टर डी जहरन ने किसी धार्मिक सम्मेलन में कहा था कि भगवान कृष्ण और उनकी भागवद गीता के उपदेश अनाइतिक थे। डाक्टर जहरन ने कहा था कि एक भिख्यात हत्यारा कदाचित भागवद गीता से प्रभावित हुआ था क्योंकि कृष्ण कहते हैं कि आत्मा अमर है अत्म कोई हत्या कर सकता है प्र प्रभुपात प्रफेशर के अज्ञान से निराश हुए प्रहत्र ब्रह्मन के दवरान स दिल प्रभुपात ने अपने सचित सचीव को तर्क सिखाए जिनका प्रयोग डाक्टर जहरन के पत्र में करना था। जार जहरन प्रभुपात से उनके शिश्यों की ही भाट बिनित भावश से मिले। प्रभुपात और हैरिशन दोनों ने प्रशाद साथ साथ ग्रहन किया जिसमें समोसे, हलवा, सबजिया, सिखन तथा पूरियां थी। जब ये प्रशाद का आनंद ले रहे थे। प्रभुपात ने उलेक किया कि बिंदावन के कुछ पंडे बड़े खाऊ होते हैं। एक बार एक दिने तो इतना खा लिया कि वह मरने लगा है। इन्तु उसने प भूग से मरना आइक सकर है। जाज यससे, बाते करते समय प्रभुपात मुसक्रा रहे थे। और मनोर के दान के लिए उनके प्रत्कितक प्यक्त कर रहे थे। उनुने कहां है, क्या, आपने मेरा कमरा देखा है। यह वास्तों में आपका मकान है किंत कमरा मेरा है। जाज ने प्रतिरोद करते हुए सिस्त जैसे बिनम्रस्वर में कहा, नहीं, ये कृष्ण का घर है और कमरा आपका है। जब जाज ने प्रभुपाद से कांत में कहा कि कृष्ण भक्ति अंगिकार करने से उनके मुत्र शूटते जा रहे हैं। तो प्रभुपाद ने कहा कि सिंतामद करो। उन्होंने गीता से पढ़कर ये उद्धरन उसे सुनाया। जिसमें कृष्ण कहते है कि मुझे केवल भक्ति के द्वारा जाना जा सकता है। जाज ने कहा भविष्ण में इसकान इतना विशाल हो जाएगा कि इसे कारेकारी प्रबंद की आउशकता होगी। प्रभुपाद, मैंने संसार को बारह मंडलों में भीभाजित कर दिया है। जिसके बारह प्रत्य नदी हैं। जबतों कि अध्यात्मिक सिध्धानतों का पालन करते रहें तब तक कृṣhna उनकी सहाइता करेंगे। जाने की पूरो जाज ने प्रभुपाद का विश्वास दिला की उवभा मंदीरों की शंक्या बढ़ने में उनकी सहाइता करेंगे। बाद में प्रभुपाद ने टिपड़ी करते हुए कहा जाज को कृष्ण से अंतरिक आसा मिल रही है। यह एक दिन एक पुराना प्रचित भ्यक्ति एलन गिंग्सवर्ग आटपगा वह देनिम्स गेलिष और एक पुरानी कमीज पहने था और एक भारत निर्मित छोटा हार्मोनियम लिया था। प्रभपाद ने पूछा, तुम अभी भी हरे कृष्ण का जब करते हो। एलन ने उत्तर दिया हाँ, मैं अभी भी हरे कृष्ण का जब करता हूँ किन्तों मैं दूसरी चीजों का भी स्वागत करता हूँ। एलन ने पूछा, क्या आप मेरा जब और हर्मोनियम बजाना सुनना चाहेंगे। प्रभपाद ने सीर हिला कर उसका स्वागत किया। एलन ने हर्मोनियम बजाते हूए ऑम का जब आरंब किया। हर बार ऑम कहने में उसका सुर गहरा होता जा रहा था। औम यख समावत हुआ, प्रहुपाद हसने लगे. उन्होंने कहा, तुम जो कुछ यपन चाहो, यप सकते हो, किन्टो हरे कृष्ण यभ करते रहो, जब तक हरे कृष्ण के यभ करते रहोगे, बाकिस्सभ कुछ चीख है. तब प्रभुपाद ने अनेक भक्तों को एक महान आनंद प्रत कृतन में भाग लेने का अनमती दी। जाज हरिशन के माध्यम से एक अन्य सुप्रसित पाप गायक और संगीतक की डोनोवन हरे कृष्ण आंदोलन की महानेता सेल प्रभुपाद के पास भेट करने के लिए आया। नोनोवन के साथ उसके संगीतक की अमित्र तथा मिनी स्कृट पहने दो मित्र योतियां भी थी। प्रभुपाद के समुख बैठेंगे रूप में चुपचाप बैठ गये हैं। प्रभुपाद ने कहा बेदों में एक इस लोग है जिसका आर्थ है कि संगीत शिक्षा का स्वरो कृष्ट रूप है। यह कर बताने लगे कि एक संगीतक की कृष्ण की सेवा इस प्रकार कर सकता है। प्रभुपाद ने कहा तुम्हे अपने मित्र जाज का अनुकरन करना चाहिए। हम तुम्हें विशय वस्तु बताएंगे और तुम गीत लिखना। प्रभुपाद ने कहा कृष्ण की सेवा में कुछ भी यहां तक धन की भी लगाया जा सकता है। दोनोवन की यूती मित्र ने बीट में टोका। किन्त धन तो भावतिक है। प्रभुपाद ने कहा तुम कैसे जानती हो कि क्या भावतिक है और क्या अध्यात्मिक है। फिर वे दोनोवन की ओर मुड़े। क्या तुम जानते हो। डोनोवन ने नंबर भाव से कहा कि मेरा दिमाग मोटा है लेकिन मैं प्रयत्न करता हूँ फिर उनकी यूति मित्र उसके उपर जुक कर उसके कान में कुछ हो सुसाई इस पर डोनोवन उट खड़ा हुआ और बोला अच्छा अब हमें चलना चाहिए प्रहुपाद ने अग्रे कहा वह सोच रही थी और उन्होंने सेशियों को वाक्य पूरा करने को प्रुसाहिद किया यूगिस्वर बोला हाँ वह सोच रही थी कि यदि कृष्ण उसे सुिकार कर लेंगे तो प्रहुपाद को अपने महत्वपुन आती थी कि स्वम्ह प्रवचन करना इतना पसंद था क कि वे जहां भी जाते थे ऐसा करते रहना चाहते थे उन्होंने अपने एक सिस्ट्र को एक पत्र में लिखा जहां भी मैं जाओं कृष्ण भावना मृतां अंदोलन के भिसे में महत्वपुन भ्यक्तियों को मुझसे बाते करने के लिए आमंतित करने की यह नीत पूरी तरह जारी रखनी चाहिए मनोर में एक मास बीद गया किन्तु जनमाश्चिमी तथा प्रित्मा अस्थापन अस्थापना के लिए अभी कई सवतासेश्ट है अता जब भगवान ने प्रभुपाद को प्रेरिश आकाल अलाधा कृष्ण स्री विग्रहों को अस्थापित करने को किया तो प्रभुपाद ने उसे स्विकार कर लिया पेरिश नौ अगस्त उन्यश्वतिहत्तर भक्तों ने सीटी हाल में प्रभुपाद के सरकारी अभिनंदन का प्रबंद किया था पेरिश के मेर और उनकी सरकार के अन्यधिकारियों की उपस्तिति में प्रभुपाद ने क नहीं है। अगले दिन की समाचार पत्र में संभादाता ने इस भासन को इस तरह छापा की स्वामी ने ने नेपोलीन बोनापाट तक की अलोचना की। भगवान पेरिश की चार रईू ले श्योर मंदिर में हमारा प्रवेश अभी हाल में ही हुआ था। हमने राधा और कृष्ण के अनतालिस इंच के अर्चा विग्रह प्राप्त कर लिये थे। प्रवुपार्द प्रद्यूम ने से मत्रुचान कराकर अर्चा विग्रहों को पूजा समागरियों अर्पित कर रहे थे और स्वयंग ब्यास आसन पर बैठे बैठे निर्देश दे रहे थे। मैं सहायता कर रहा था एक बार जब मैं पूछा मुड़ा तो मैंने देखा कि प्रवुपार्द मेरी ठीक बगल में खड़े हैं और बस्तुएं अपने हाथ से लेकर उन्हें स्रीमती राधा रानी के कमल जैसे मुख पर पोत रहे थे। जब स्री विग्रह वेदी पर अस्थापित हो चुकी तो सिल परभुपाद उपर आये और उन्हें आरती की बस्तुएं दे दे कर मैं उनकी सहायता कर रहा था। अस्थापना के बाद हम ओपर सिल परभुपाद के कमरे में गए और उनसे आगरह किया कि कृपा पुरवक सिव ग्रह की नाम करन करें। वे अपनी कुर्सी में बैठ गए और बोले कि ये सी विग्रह राधा पेरिष इस्वर कालाएंगे। फिर वे कहने लगे कि भारत के लोग शिक्षा के लिए ग्लेंड और इंद्रिय त्रिप्ति के लिए पेरिष इसलिए आये हैं कि उन्हें कुछ योतियां, कुछ ठांसिसी लड़कियां मिल जाएं क्योंकि पेरिष की इस्तिरियों के मुखमंडल सबसे सुंदर माने जाते प्रभुपाद ने कहा, राधार आने इतनी सुंदर हैं जैसे कोई पेरिष की लड़की हो और कृष्ण ने इन सबसे सुंदर लड़की की खोज में आये हैं, अतवे पेरिष इस्तिर हैं। इसलिए पेरिष इस्तिर भगवान का नाम रखा है। अगस्त पंद्रह, प्रभुपाद लंदन वापस आये, जहां उन्हें भारत से ताजा डाक मिली, हैदराबाद में इस कान की जमीन के करारनामा के संबन्ध में कानूनी उल्जेने पैदा हो गई। प्रभुपाद ने अपने सिस्च महांस को लिकर आग्रह किया कि वो बंबई के मामले की तरह हैदराबाद में एक नए मामले में नफस है। जब प्रभुपाद को यह समाचार भी मिला कि बंदावन निर्मान कार प्रगति पर है तो उन्होंने लिखा। मुझे जानकर प्रसंता हुई कि तुम लोग बंदावन मंदिर की योजना को पूरा करने में किसी प्रकार लगे हो और अपने मस्तिस्क पर भार डाल रहे हो कि यह योजना कैसे पूरी हो। मैं कृष्ण से भी सदय प्रातना कर रहा हूं कि वे इसे अच्छी तरह पूरा करने के लिए तुम लोग को सुबुध्धी दें। हवाई की एक सिष्य को लिखे गए पत्रे प्रभुपार ने खेत प्रगट किया कि वे उसे पहले नहीं लिख सके। मैं बंबई में जुहू की जमीन की बारे में जो स्रीमान यंद की थी बहुत ब्यास्त था अब वह मरकर अपनी गती को प्राफ्त हो गया है लेकिन उसने हमारे लिए कितनी कठनाई पैदा कर दी थी। अब भी कुछ कमी है लेकिन मुझे आसा है कि उसे सिग्र दूर कर लिया जाएगा। मुझे में में तमाल कृष्ण गुर्ष्वामी को लिखते हुए प्राभुपार ने वहां की कठनाईयों के विषय में पहले जैसी ही चिंता ब्यक्त की। कि यद जब भक्तों को भूमी पर अधिकार हो गया था और उन्होंने अपना अस्थाई मंदिर वहां बना लिया था। कि उसे खरिदने के लिए कोई समझवता अभी दिखाई नहीं दे रहा था। यद श्रीमतियन हमें भूमी बेच नहीं देती तो हमारा अगला कदम क्या होगा। हमने उसके विरुद एक वोईदारी केस्त दर्ज कर रखा है। कि उसने बल पुरवक हमें जमीन से निकालने की कोशिस की। उस केस का क्या हुआ। मतलब यह कि यदि वह जमीन की विक्री हमारे हाथ नहीं करती और हाथ से ही हमारा धन च्छती-पूर्ती और ब्याज के साथ वापस नहीं करती और समय समय पर हमें जमीन से निकालने की कोशिस करती है। तो ऐसी हालत में हमें क्या कदम उठाने होंगे। उसने हमें इतना कर्ष्ट दिया और हमारे लिए इतनी कठिनाई पएदा की है और प्रभवपाद ने मायापूर में अपने सेश्यों को लिखा तो मायापूर का निर्मान कार्यम मेरे पहुंचने के पहले अच्छी तरह पूरा हो जाना चाहिए जब मैं अगली बार वहां मैं मायापूर में मायापूर में रहा होता कि इन्तु खड़ खड़ के कान मुझे भागना पड़ा ओहां का कारे पूरा हो जाए तभी मैं आ सकता हूं अन्य था नहीं प्रभवपाद ने अमेरिका के दर्जनों पत्रों का भी उत्तर दिया जहां उनकी भग्त उनकी पुरस स्टमत है जिनका समाधान की अल प्रभुपाद ही कर सकते थे पुस्त noises का भी मुझे पित्रण करना महत्यपून था क्या भग्त जन अपना छोला छोड सकते थे और समान्य पस पास्चात ल juicy भुसा धारण कर सकते थे जिसमें जन्ता मे पुस्तों के भी आधिक सुषा हो क्या सड़कों में संकिर्टन करना पुस्तक वित्रण से अधिक महत्त पुन था बस या ट्रक द्वारा ते हाथ की यात्रक कैसी रहेगी क्या अवी ट्रकों में स्रीविक ग्रहों के साथ जा सकते थे वक्तों ने प्रभुपाद को लिखे अपने पत्रों में समाने रूप से अपने बिचारों का अउले किया कि उसे प्रभुपाद के असपस उत्तर की संपन्ना पुरवक प्रदिक्छा थी क्रिष्ण भावना में तांदोलन अब विसाल हो गया था और उनके बिसालतर होने की संभावना थी और इस कान के अंदर प्रभुपाद की इक्षाई तनी सक्ट साली थी कि उनका एवल एक पत्र वर्सों के लिए नीति निधार्न कर देता था प्रभुपाद मैनूर के अपने कमरे में सांति पुरुग बैठे नित्य प्रती के अपने कारे कर्मों जैसे असनान करना, परसाद ग्रहन करना, संध्या का भ्यागतों से मिलना, आद ही मैं लगे प्रतीत होते थे, इन्दु साथ ही वे संसार भर, संसार भर के हजारों योकों और युक्तियों को दिसाद निर्देश देने और बाया के वुरुद्ध युद्ध में ततपर करने का काम भी करते हैं, पेरी पुस्तक के बित्रण के लिए पास्चात्य वेस भुसा में जाने में कोई अपति नहीं है, हमेशा आपना चोला धान करना आवश्यक नहीं है, किन्तों शिखा रखना और तिलक लगाना जरूरी है, जैसा तुमने लिखा है, सिर पर नकली बालों की टोपी या हैड पहन सकते हो, कृष्ट भाना मित्त के प्रसार के लिए जो भी अनकुल इस्तिती हो, वो हम स्युकार कर सकते हैं, अपने सिध्धान धहमें नहीं भोलने चाहिए, पुस्तकों का वित्रण करने के लिए हम उनका अनकूलन कर सकते हैं, किसी भी तरह पुस्तकों का वितर्ण करो और यदि तुम लोगों से थोड़ी देर किर्टन करा सको तो तुम्हारा पहनावा क्या है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है भक्तों की और से इस अस्पस्टिकर्ण के लिए प्रात्ना बराबर आती रही कि प्रभुपाद की उस्तकों के विहत वितर्ण के उद्देश्र की पूर्ती में वे भाह साधन को कहां तक नयायुचित बताते हैं प्रभुपाद में कोई भौतिक प्रणा नहीं थी इसलिए उन्हें असपस्ट दिखाई देता था कि क्रिष्ण भक्ति की प्रचार के लिए क्या करना जरूरी है तुम ने जो सचल, किर्तन, दल का और पुस्तकों के विक्रे का प्रस्न उठाया है तो हाह हमें धन چाहिए पुस्तकों को विक्रे की वास्तिविक प्रचार है पुस्तकों से अच्छा कौन बोल सकता है जो पुस्तके खरीदेगा वह उन्हें कम से कम देखेगा तो सही वास्ताविक परिचार पुस्तकों की विक्री करना है किसी को नाराज किये बिना पुस्तकों की विक्री की सरकीव तुमेँ आनी चाहिए तुम्हारे भैक्ष्छान से लगवत तीन मिनट का प्रफा होगा किन्तों यदि कोई पुस्तक का एक पुरिष्ट पढ़ लेगा तो उसका जीवन ही बदल जाएगा लेकिन हम किसी को नाराज करना नहीं चाहते हैं यदि तुम्हारे अक्रामक बिहार से चिड़ कर कोई चला जाता है तो ये तुम्हारे मुर्कता और बिफलता होगी ना तो तुम्हारे पुस्तक बेच टवाओगे ना वह तुम्हारे पास रुकेगा किन्तों यदि पुस्तक खरी लिए लेता है तो सफल परचार है मेरे गुरू माहराज का यही प्रमाड पत्र है यदि कोई प्रमचारी एक पैसे की पत्रका बेच लेता है या कोई ब्रमिचारी हमारी पत्रिका की कुछ प्रत्याएं बेच लेता है तो भी बहुत प्रसन हो जाते थे और कहते थे की ओ, तुम कितने अच्छे हो, आता साहित्य का वित्रण हमारा असली प्रचार है, यदि तुम इस मामिले में ठीक से नहीं चल सकते तो यह तुम्हारी गल्ती है, तुम्हारी सफलता इस बात से सिद्ध होगी कि तुमने कितने पूस्तक बेची है, तुम जो भी चीच बेचना चाहो, उसके लिए चर्चा दोरा कुछ समर्थन जुटाना पड़ता है, इसी से कृष्ण की सेवा के लिए ग्राहक कुछ धन देता है, यह उसका भ और वह चला जाता है, तो यह तुम्हारी मुर्खता या कम बुद्धी होगी। भक्तों को दिएगे प्रभुपार के नेदेश इतने महत्पून होते थे और उनसे प्राप्त कोई पत्र उतना ही प्रभावसाली होता था जितनी उनकी ब्यक्तिकत भेंट। ऐसे पत्रों से अपने शिष्यों के जीमार और उनके मामलों के देख रेकरते थे। हर दिन दो पहर के पहले वे अपने सची को बुलाए और उससे आने वाले प्रस्नों को जोर से पढ़वाते और उनका उत्तर साधानतया अभिलम लिखवा दे थे। वे प्राय कहा करते थे कि गूरु के शरीर या उनकी भ्यक्तिकत उपस्तिती से उनकी बाड़ी अधिक महत्त पुण है। अता अपने पत्रों में वे अपने सच्चे अन्यायों के लिए कृष्ण भक्ति का मार्ग बनाते और उसे प्रसस्त करते रहते थे। अमेरिका में प्रभुपात का प्रचार का मुक्यत है उनकी पुस्तकों के वित्रण के माध्यम से चल रहा था जबकि भारत में मंदिरों के अस्तापना से तब भी दोनों बिधियां उनके लिए एक जेशी थी और यद जब उनके दृष्टी छेत्र में समस्त संसार था फिर अपने आपको अपने अपको अपने गुरु माहराज का केवल बिनित सेव करते थे उनका प्रहत नस्ताव अपने गुरु माहराज के सेवा करने का होता है जाहे वह मेनौर के लान में बैठे किसी भी छोटे बच्चे से चेड़ खानी कर रहे हों अपने किसी सहाय क्या प्र भागवद की तात्परी की अगले वाक्यांस की संबन्द में पूरे उस्सा और तनमेता से विचार कर रहे हूं। अथवा बंबई में चल रहे है स्रीमतियन के खड़े अंत्र परचिंता कर रहे हूं। प्रभुपात को बंबई से एक आपात कालिन फून मिला। गिरीराज चार रहा था कि वे बंबई आएं। और स्रीमतियन से स्वेंग जुहु की जमीन की खरिदारी तैंकर लें। गिरीराज ने ये एक नए वखिल स्रीमान वाखिल से परामर्श किया था। जिसकी राह थी कि मामला तैंकरने के लिए प्रभुपात की उपस्ते थे आवस्टक थे। इस कान की एकिन वखिल स्रीमान चंदावल की भी राह थी कि प्रभुपात का अभिलम बंबई पहुँचना आवस्टक था। अथा। गिरी राज ने प्रभुपात को फोन करके प्रात्ना की थी कि स्रीमति यहन से सदा सदा के लिए निप्टारा कर लेने के लिए बंबई आ जाए। प्रभुपात राजी हो गए। जनमास्तमी तक एक सफता और लंदन में रहेंगे। उसके बाद बंबई जाएंगे। अगस्त एककईस एक लेंड में भारत के राजदू स्रीमान रसगोत्रा जनमास्तमी समारों में समलित हुए और उन्हें प्रभुपात के महानकारे के सराना करते हुए उनका परिचे कराया। प्रभुपार ने कृष्ण किया आगमन को शंकट ग्रस्त भावतिक संसार की सांती के लिए एक मात्र समाधान बताते हुए भासन दिया। उन्होंने कहा विशेश रूप से भारत में इस्वर को समझने के लिए इतनी बड़ी पूजी है। वहां हर बस्तु है। पहले से तयार है किन्तु हम उचे स्विकार नहीं करते है। तो ऐसे रोग की आवशधी क्या है। हम संती खोज रहे हैं किन्तु उस चीज को स्विकार नहीं करते है। जो संती देगी। यह हमारा रोग है। तो क्रिष्न भावना में तांदोलन हर एक के हिर्दे में सुप्त क्रिष्न चेतना को जगाने का प्रहत्न कर रहा है। अन्य था ये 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 अर्मेरिकन अन्य देशों के लोग जिने आज से चार पांच पुर्ष्पूर्व क्रिष्न के नाम अभी पता नहीं था। इसलिए गमिर्था से सिख्ष्भावना मृत को क्यों स्युकार करते है। अब क्रिष्न चेतना हर एक के हिर्दे में जाग गई है। प्रभुपाद ने ब्रह्म संगिता से इस लोग सुनाए जिनमें क्रिष्न लोक में क्रिष्न के आलोग की सास्वत निवास का वाणन है। उनोंने समझा कर बताया किंत कृष्न अभी अस्थानों में भी है। यदि आप भगत हैं तो आप उन्हें पा सकते हैं। यदि आप उन्हें पाना चाहते हैं तो आपकी एक्षा से तस गुना अधिक बार वे आपकी ओड़ते आते हैं। हमें क्यवल उनका स्वागत करना जाए। मंदिर में स्री विग्रह की उपासना का तात्वर्य क्रिष्न की उपासना है। जो परमिश्वर हैं। उन्होंने अनुग्रह पुर्वक रूप ग्रहन किया है। ताकि आप उस रूप की उपासना कर सेकें। इसलिए ये न समझे कि हमारे एक संग्मर्मर की मूर्तिय अस्थाफित कर दिये। दुरजन कहेंगे। वे मूर्ति पूजक हैं। नहीं। हम ब्यक्तिकत कृष्णी की उपासना कर रहे हैं। कृष्णी न अनुग्रह पुरवक ये रूप इसलिए धार्ण किया है। क्योंकि हम उनकी विराट अत्वा स्वरव्यापी रूप को नहीं देख सकते। कृष्णी की सेवा में चोविश गंटे लगे रहे है। इस अर्चा भी ग्रेक के अस्वापना का ये उद्देश है। शिप्तमबर पंदरह उन्ड़ी सोतीहतर। यहां पहुंचने के लिए दूसरे दिन प्रभुपास स्रीमतियन के सालिस सीट्रों से मिले और उनकी सर्ते सुनी। इस्तित्र आसा जनक दिखाई देने लगी थी। इन तो प्रभुपाद का पता नहीं था। मंदिर तोड़ने के अपने प्रयास के बिरुद्ध जनता के प्रतक्रिया से स्रीमतियन बदल चुकी थी। उसने अपने वकील से कहा कि यदि प्रभुपाद एक बार में बारह लाख रुपे का सेष भुक्तान कर दें तो वह सुकार कर लेगी। प्रभुपाद राजी हो गए। इंतिवे तब तक रुपे का प्रबंद नहीं करना चाहते। जब तक उन्हें निश्या नहो जाए कि स्रीमतियन सच्मुच लेने को तयार थी। बंबई के वकील और इसकान किया जिवन सदस्री असनानी स्रीमतियन से बराबर मिलती रहती थी। और उसे समझाते रहते थे। कि वह प्रभुपाद से सायोग करे। उसके वकील सहमत है। फिर भी प्रभुपाद के बंबई में रहते कई सब्ता बीच जाने पर भी श्रीमतियन की उनसे भेंट नहीं हुई। एक बार प्रभुपाद से मिलने के लिए श्री असनानी स्रीमतियन को लेने गए। किन्तु उसकी तवियत अच्छी नहीं थी। नित्यप्रत से असनानी प्रभुपाद से करते हैं। स्रीमतियन कल आएगी। इस तरह की टाल मटुल से प्रभुपाद निरास हो गए। और यह देखकर उनके सच्चियों ने स्रीमान असनानी से कहा कि एद्यप्रत जानते थे कि स्रीमान असनानी अच्छा ही चाहते हैं। कि अब उनकी रुची इस और हो रही है। कि मामले को अपने दूसरे वकिल के हाथ में देदें। स्रीमान अस्नानी ने मामले को निप्टाने और अस्तास्तरन की प्रक्रिया पूरी करने के लिए अड़तालिस घंटे का समय मागा स्रीमतियन अपने दूसरे घर में थी जहां जब स्रीमान अस्नानी उसे मिले वो अपनी बिमारी से अभी अभी ठीक होई थी उन्होंने कहा माताजी मेरे गुरू महराज कर जा रहे हैं यदि आप आज रात को नहीं चलती तो जमीन का मामला एक साल के लिए लटक जाएगा स्री मत्तियन तयार हो गई और लगबग नौ बजे राती में वह स्री अस्नानी के साथ स्री भोगी लाल पटेल के घर पहुची जहां प्रभुपाद किर्टन ता भागवच चर्चा का कारिकरम चला रहे थे प्रभुपाद च्छत पर भासन के लिए रारी कर रहे थे किन तो यह सुनकर कि स्री मत्यान आई है वे भासन रोक कर उसके बात करने के लिए नीचे अपने कमरे में चले गए दोने में संचित बारता हुई फिर उसके च्छमा मागते हुए प्रभुपाद भासन देने च्छत पर चले गए करीब आधी रात के समय वे अपने कमरे में फिर आये श्री मत्य यन उनकी अभी भी प्रतिक्षा कर रहे थी वह फूट-फूट कर रो पड़ी और प्रभुपाद के चाड़ों उसके लिए मुझे खेद है किरपा करके मुझे समा करें उसने बच्छन दिया कि जो कुछ प्रभुपाद चाहेंगे वह करूंगी प्रभुपाद ने उसे दया की दृष्टी से देखा और उसके मन की बात समझ ली उन्होंने कहा तुम मेरी पुत्री तुल्य हो चिंता मत क करो मैं तुम्हारी देख भाल करूंगा तुम्हारे सेस जीवन की आवशक्ताओं की पूर्ती मैं करूंगा और प्रभुपाद ने कहा कि वह अब ही सारी सड़तों को स्रीकार करते हैं जो उसने पहले रखी थी कि वह सेस बारह लाक और बिलंब की च्छती पूर्ती के लिए पचास हजार रुपए का भुक्तान करें प्रभुपाद और स्रीमतियान ने अंतिम रूप से दस्ता बेच पर हस्ताक्षर के लिए एक नौंबर की तिथी अस्ताई तोर पर निश्चित किये स्रीमतियान से भेंट होने की तुरंद बाद प्रभुपाद भोगिलाल पटेल की घर से स्री सेटी की घर में चले गए जहां वे से समस्याओं को सुल्याने में दत्चित हो गए जैसे सी कंपनी को तयार करना की वह अपना दावा वापस ले ले उसके बाद प्रभुपाद स्री सी यम खटाओ के घर में चले गए जो हरे कृष्ण लाइंड से जहां वे प की दिवालों से निर्मित एक समानिक ग्रिष्म कुटीर में रहा करते थे. केवल दो बलाक की दूरी पर था. आम तोर पर पट्टों पर हस्ताचिव्क पुरानी बंबई में रइस्टार की कार्याले में उसकी उपस्तिती में होते थे. कि स्रीमान असनानी ने रहिष्टार को प्रभुपार्थ के अस्थान पर आने की बेवस्ता कर दी. साम को साड़े चाब अज़े प्रभुपार्थ दोस्त खिड़कियों के बीच की दिवाल से सहारे अपने सामने एक नीची चौकी रखे हुए बैठे थे. कमरे में स्रीमती यन, उसके वक्की रखिष्टार, स्रीमान असनानी, स्रीतता, स्रीमती पतेल और लगभग आठ भक्त उपरस्ती थे. जिससे कमरा गरम हो गया था और तम भुटने लगा था. जब रखिष्टार हस्ताक्षर के लिए कागज तयार करने लगा, तब स्रीमती यन प्रभभपाद की दाई और बैठी थी. सिल प्रभभपाद विचार मगन बैठे थे. कमरे में कागजों की सरसराहत और कलम की खिच-खिच के अतरिक उन सांती थी. पट्टे के कागजों की तयारी और उन पर हस्ताक्षर होने में बीस मिनट थे. बीस मिनट से अधिक समय लग गया. प्रभभपाद ने स्रीमती यन को भुक्तान किया और उनके पट्टे पर हस्ताक्षर करा दिये. कानुन अब भूमी स्कान की हो गई. किरuição महराज मेराज हस्ताक्षर के समय कमरा सांत और हर एक को ऐसा लग रहा था. मानो कोई बहुत महत्तरपून गटना गटने जा रही है. मानो बीस मिनट की दो महान हस्तियां एक संधित पत्र पर हस्ताक्षर कर रही है. जब स्री मत्य़यन ने अस्ताक्षर कर दे तो लोगों ने संती से कागजों को हस्तांतरी होते देखा और रूने लगी। तमाल कृड вмृ uniform ने देरे से उसे पूछा कि वह क्यों रू रही है। Śrīmatyina ने उताया कि उसी दिन श्रीमतर ने आकर उसे कहा था कि उसे एक अन्य करदार मिल गया है जो उसे प्रभुपाथ से अधिक दन देने को तेयार है। आस्तों में, जब हम सब स्रीमतियन को देख रहे थे, तो हम सोच रहे थे कि उस समय उसे वे सारी घटने याद आ रहे होगी जो पहले हो चुकी थी. जैसे उसने हमारे साथ जो गल्तियां की थी, उसने पती की मृत्तों महीनों के मिले जुले संगर्चों की तरह समय बड़ा गहन था। जहां तक प्रभुपाद भकतों और प्रभुपाद के सुविक्षिकों का ट्रस्न है. इंके वर्सों के सफ्षपन, उनकी इक्षाओं और उनके प्रत्न अली भूत हो रहे थे। तिल प्रभुपाद ने भक्तों से कहा कि वे समाचार पत्रों में सूचित कर दें, फिर उन्होंने सभी को भोजन के लिए अपने कमरे के बाहर हाल में बुलाया, दो पक्तियों में चटाईया भिछा दी गई, भक्त पत्तले ले आये और उन्हें एक एक करके हर एक के सामने र प्रभुपाद खड़े थे परुष्ने को निरक्षण कर रहे थे तब बोले आरंब किया जाये वक्तों ने कई तरह से बेंजन बनाये थे, चावल दाल तरह के पकवडे, हलू, गोवी तथा बैगन के, हलू की सबजी, हापड़ी, बर्फी, गोवी, की रशेदार सबजी, लड़ू, चम-चम, श्यवई की खेर, हलवा तथा निबू, पानी, यह अतन्ते उल्लास तथा प्रसंता का अवसर था, स्रीमत्नि वायर यहर हरे कृष्न भूमी की एक किरायदा थे, तरह सभी भक्त जय कह रहे थे, और सभी प्रसंद थे, तब प्रहुपाद ने बंबई परियोजना पर एक भासन दिया, उन्हें लोगों को बताया कि मंदिर पूरी तरह संग्मर्मर का होगा, कोई भी चीज ऐसी नहीं होगी जो संग्मर्मर की नह हो, कुछ लोग उच रहते कि सब कुछ संग्मर्मर का कैसे संभव होगा, और प्रहुपाद ने लोगों को समझा सभी लोग कुलकित हो रहे थे, यह संसार की साथ आस्चेरियों में से एक की तरह होगा, सारे संसार की लोग इससे आकरिस्ट होंगे, और इससे देखने आएंगे, कि यह बंबई का एक हैंड मार्क होगा, प्रहुपाद ने पूरी परियोजना का इस परकार वरन किया, जैस उन्हें अपने मन के नेतनों से देख रहे हो, उन्होंने कहा कि जब यह बंकर पूरा हो जाएगा, तो यह हमारी कल्पना से बढ़कर होगा, यह अस्चेर जनक होगा, भोज के काफी समय बाद, जब सब लोग चले गए, तो प्रहुपाद अपने कमरे में गए, अपनी चौ प्रहुपाद कहा करते कि यह इस बात का प्रमाणा है कि इस भावनामित्य के भक्ति के लिए कोई समस्याएं नहीं होती हैं, कई महीने बाद जब वे यवरोब की आत्रा पर थे, तो उन्होंने कहा हमारे बंबई की परियोजना पर अठारा बीस लाक रुपे खर्च किया है उस जायजाद की कीमत वास्तों में पचास लाक रुपे होगी, लोगों को आश्चेर है और कुछ को इर्सा है, लेकिन अगर तुम वहां जाओ, तो तुम देखोगे की बहुत यच्छा अस्थान है, यह बीस अजार बर्ग गज का मानुस्वर्ग उद्यान है, इस पर अच कृषी आपना लेते हैं हो जब हम लुप आपने कृष्वाना मिटको अपना लेते हैं तब कोई की समध्या नहीं रह जाते निषंदे भूमी में बहुत अधिक संभावनाय थी किंत व decisivetalk, कि क्यों कह रह रह थे क कि कोई समध्या नहीं थी कोई विष्यमस्या नहीं कातात पर ये था कि शिल प्रभुपाद जानते थे कि स्वयंक्रिष्न ने इस किस प्रकार अपने भगतों के लिए सब वस्था कर दी तो जब उन्हें धन की आउसकता हुई तो धन इतनी मात्रा में आया कि सम्मान वस्था में उसका शंग्रा असंभो था गोर बिरोध को भी कृष्न ने दूर कर दिया प्रभुपाद के लिए निमित आय का कोई साधन नहीं था और स्रीमान एवंग स्रीमति यन जैसे ब्रक्तियों से लड़ने के लिए उनके पास कोई राजनितिक प्रवाव नहीं था किंतु चुंकि प्रभुपाद कृष्न के प्रत्समर्पित थे इसलिए उनके लिए कोई समस्या नहीं थी संसार की सभी समस्याएं उन भक्तों दौरा पैदा की जा गई थी जो परमिष्वर के आदेशों का उलंगन करते थे प्रभुपाद ने कहा जो कोई भी भक्ति योग में है वो समझ सकता है कि उसकी सभी समस्य है सुलज जाते हैं हम इसे ब्योहार में देख सकते हैं और इतना होने पर भी सिल प्रभुपाद को भक्ति हीं दौरा पैदा की गई समस्याओं का सामना करना पड़ा था करीब दो वरसों से उन्हें उन्हों दो वरसों से उन्हों की क्रिष्ण की सेवा के नेमित भूमी के लिए शंघर्स किया था वे चाहे बंबई में हो या अन्यतर अपने अन्हें भावहीन सिश्यों की सहायता के लिए बराबर चिंतित रहते थे क्योंकि सिश्य विरोधी दल की जालों से नेपटने में समर्थन समर्थ नहीं थे ये उनके लिए एक अगनी परिछा थी उनकी अन्हें के लिए उनके सहास का एक चनोती थी इन तो चुंकिवे माया से ब्रहमित नहीं हुए थे इसलिए उनके लिए कोई समस्या नहीं थी प्रभुपाद ने अपने द्रिष्टांत से दिखा दिया कि यदि कोई सद्धा प्रवक भग्तियोग का पालन करता है तो माया उ अशी का प्रदर्सन उनने ब्रक्तिकत रूप में किया कृष्ने चेतना के प्रती वे निष्टावान थे इसलिए उनकी सभी समझ्या समंजित हो गई थी थी प्रभुपाद गीता में कि जो कोई उनके प्रत्समर्पित होता है तो अपनी सभी समझ्याओं पर आसानी से प्रत्तिनिधी गुरु महराज के आदेसों के प्रत्समर्पन से हो सकती है अब चुंकि भूम इसकान को प्रात हो गई थी इसलिए प्रभुपाद अपने सौपन को साकार करने के लिए आगे बढ़ सकते थे इसमें संदेश नहीं कि अमारतों के निर्माड और मिल चुकी थी स्री सी राधा राजबिहारी का बैभवपुन मंदिर इसे सिद्ध कर देगा भविष्व में भक्त और आतिती भारत के मुख्य नगर में आ सकते हैं और हरे कृष्ण लाइन में प्रत्सम स्रेडी के होटल में ठहर सकते हैं और मंदिर के अध्यात्मिक अध्यात्मिक कर सकते हैं और भक्त जन जब तक की प्रभुपाद के आदर्स और निरदेशों को नहीं भूलते इस असर का पुरा उपयोग कृष्ण की सेवा भाव में सफलता पुरुवक कर सकते हैं प्रभुपाद ने सहे सुनता और निरभरता का जो मुल्य चुकाया था वह कभी ब्यर्थ नहीं जाएगा चिल प्रभुपाद ने अपनी सहे सुनता से ना केवल हरे किस्टन लैंड पर अश्व विधाओं की सिरिष्टी की थी और सतत अग्रगामी योजनाय चालू की थी बरन साधू आचन का जीता जागता उच्छादर्स की प्रस्वति किया थ स्रीमत भागवत में भगवान कपिल दिव साधू का वर्णन करते हुए करते हैं कि तिक्छवा करणे का सुषिदं सर्व देहिनाम अजात सत्र वह सांता साधव साधु भुषणौ साधू का लक्षण है कि वह सहिस्नता है दयालू है सभी प्राणियों की प्रत सुहिद है उसका कोई सत्रू नहीं है वह सांत रहता है साधू का अंगमन करता है और उसका चरित उद्दात होता है क्योंकि वह सहिस्ना होता है इसलिए भावतिक प्रकृति द्वारा पैदा की कठिनाईयों से मच्छुब्द नहीं होता है जुहु की जाजात प्राप्त करने के प्रहतनों में प्रहुपाद को सत्रूओं और कठिनाईयों का सामना करना पड़ा था लेकिन वे सहिस्टा बने रहे हैं वे कभी-कभी कहते है थे आप को सहन करना पड़ेगा और साधुन्न क करने का भी होता है जब वे इसकान के अस्थाई मंदिर पर पुलिस का आकर्मन हुआ था तो प्रहुपादी से संकेत समझ कर इस थास्थान को छोड़ने और विदेशियों में कृष्नी चेत्ना फैलाने में सहता करने के प्रहतनों को त्यागने का अभिचार कर सकते थे थे और वे कर सकते थे इस परिशानी से क्या लाग ऐसी कोशिसों से क्या मिलेगा भारत के बाहर वे करीब सौ मंदिरों का नेर्मार करा चुके थे यह दी बंबई के लोग क्रिश्न चेतना नहीं परसंद करते तो क्यों ना उन्हें उनके भागे पर छोड़ दिया जाए और अन नहीं एक निष्टावान सादू होने के कांड प्रभुपात दयालू थे चुकि वे क्रिश्वानमित का करुणा मैं संदेश देने के लिए आये थे इसलिए हर एक को और संदेश उन्हें धैर पूरग देता था लोग दिख्द भ्रहमित थे और केवल इंद्रिय तिप्ति क के लिए परशू की तरह जी रहे थे और कर्मानुसार उन्हें अगले जन में दुख भोग न पड़ेगा इस कष्टम आपरिस्टी से त्रवित होकर वे पतित जीवात्माओं की साहता करना चाहते थे चाहे वे उनके इसकार की सरा ना करें अथवाना करें अधवाना करें अ अन्य सब का भला हो राष्टिता से बधा नहीं होता इसलिए वह अपने आप को भारती अमेरिकन या यहां तक की मानों भी न समझ कर सास्तस्त जीवात्मा समझते थे जिसका उद्देश सभी प्राणियों का हीद करना थे श्रीमत भागवतम में साधू को अजात सत्रू कहा इर्सालू ब्यक्ति अपने आप को साधू का सत्रू कर सकते हैं किन्तु साधू प्रतीक की साथ सरुत्तम मित्र जैसा बयोहार करता है और उसका प्रत्न हर जीव को प्रिष्ट पहुचाने का होता है शील प्रभुपात की सभावना मित्य की प्रिशार का प्रत्न कर रहे थे इसलिए इर्सालू लोग लगातार उनका विरोत कर रहे थे किन्तु जैसा कि उन्होंने बंबई में बड़े उदात धंग से प्रदर्शित किया हम क्या कर सकते हैं हम के और सहन कर सकते हैं इस पर कार मंदिर की किसी इमारत की निव पढ़ने के पुर्वर प्रभुपाद ने सादू के सभी गुणों को प्रदर्शित कर दिया सांत और कृष्ण का पर निर्वर्रा करवे बिजयी हो गए और जो कोई भी ऐसे महान ब्यक्तितु की सेवा करता है सिमत भागोत कहता है कि उनके लिए मुक्ति का द्वार खुला है सिल प्रभुपाद की आज आप लोगों ने प्रभुपाद दी का यह जो सुना है इससे मुझे लगता है कि बहुत आप लोगों को ग्ञान प्राप्त हुआ होगा अज़ प्रभुपाद जी नी यह जुहु मंदिर बनाने के लिए कितना परिष्रम किया था, कितना दुस्मनी हुई थी लेकिन साधु सहिस्मता होने के कारण सहिस्मता नहीं होती तो कर सकते तो चलो एक मंदिर छोड़ देंगे यहां नहीं बनाएंगे लेकिन बंबई के लोगों पर किरपा करके प्रभु पाज जी ने सोचा कि यहां के लोग जो इस प्रकार से जी रहे हैं जानवर जैसे इन ही भी मनुष्य जेने का लाव मिल सके इसलिए आथक परिष्रम करके प्रभु पाज जी ने इस जमीन को प्राव्त किया और उन्हें बिस्वास था अगर शुद्य मन से भगवान खृष्ण की सेवा करेंगे तो लाव निश्चित मिलेगा तो इसी प्रकार से हम सब जो जो भगवान के मंदेर में हैं सब का विष्वास होना चाहिए कि हम मंदेर में प्रचार कर रहे हैं तो हम प्रभुपाग जी के चरन चिन्नों का परचलन का प्रयत्न करें। भागवद घीता बइतन करें। ऑख्तण करें। और उसमें किसी कुछ जहसे प्रभुपाग जीन का न disc अब ऩ उसमें और टक प्रप्रशारो एं नहीं करो। अगर आप से चीड़ रहा है अभ्यक्ति तो आप मत चीड़ो आप एक पुस्तक दे दोगे तो आप के तीन मिनट के प्रचार से ज्यादा प्रभा उस पुस्तक को पढ़ने पर उसको होगा इसलिए प्रभुपाज जी के ब्योहार अगर हम अपने सरीर में उतारेंगे और प् अगर हम प्रभुपाज जी को नहीं समझ पाएंगे तो हम बेकार मेह जीवन जी रहे हैं हम प्रभुपाज जी के मंदिर में छ्हती पहुचा रहे हैं जब हम प्रभुपाज जी को समझ जाएंगे तो हम भक्ति क्या है वो भी समझ सकते हैं तो आज का जितना भी यह चार प प्रपर्टी मालिक फिर से बदल गया था कि हमें कोई ब्रक्ति ज्यादा पैसा दे रहा है। लेकिन कृष्ण की एक्षा थी कि मैं जुहू आऊँगा जरूर। और प्रपुपाजी को विश्वास था कि राधराल ब्यार का मंदिर का निर्माण जुहू इसी लेंड पे होगा। यह अटूट विश्वास प्रपुपाजी का इतना बड़ा मंदिर बना दिये। जबकि उस समफ पैसे देने के लिए प्रपुपाजी के पाद नहीं तूर। जवीन का प्रपुपाजी का और इतना बड़ा मंदिर बनाने की तो बात अलग थी। लेकिन जैसे गिरिराज महराज तमाल कृष्ण महराज का नाम इसमें आया है। यह लोगों ने बड़ा परिश्रम किया है। प्रपुपाजी की साथ पूरा दिन विश्वास से साहस पूरवक लगे रहे। इसलिए ऐसे ऐसे सन्यासियों का हमें आदर करना चाहिए। जिन लोगों ने यह मंदिर बनाने के लिए अथक प्रयास किया। और उस अथक प्रयास का पैड़ाम हम सब सुख भोग रहे है। जैसे माताजी का नाम आया है, जो भी तक बारे में बताती थी कि कि लिए महराज ब्रह्मचारी थे, हमारे घर में आके सोते थे। और हम लोग एक हाल पूरा खाली रखाता बग्तों के लिए। और बाकी जितने तेने तेने थे चार पांच बिल्लिगें एफ दुस्मनी रखते थे. और वही माता जी उनको शेवा करती थे उन लोगों को. क्योंकि उसमझ गई थी कि प्रभुपाज जी अपने लिए कुछ नहीं कर रहे हैं. विश्य कर लिया कर रहे हैं. इसलिए वह माता जी ब्रह्मचारियों की सेवा करती है. आज प्रभुपाज जी के पुस्तक में उनका नाम है. आई एर करके. उनका नाम अमर हो गया. युग जुगांतर जब तक कृष्ट भावना मित चलेगा, उनका नाम भी साथ में रहेगा. जो भी पढ़ेंगे प्रभुपाज जी का लेला मित उस्मून का नाम आएगा. तो हमारा काने का ताथपर है कि हम प्रभुपाज जी को जॉइन किये हैं, तो हम निश्वार्थ भाव से. जैसे किसी ने आएके बोला हमारी मा के लिए पैसा दे दीजिए, तो उन्हों ने कहा कि हमारे भाक्त जो 24 गंटा हैं, बेना कुछ लिए सेवा करते हैं. प्रभुपाज जी ये नहीं सुचा कि बड़ा बिद्वान आदमी है, तो इससे, इसकी मा के लिए भाड़ा दे दूँ तो हमारा प्रचार और अच्छा चलेगा. प्रभुपाज जी को प्यवटी के उपर बिश्वास था, शिक्षा के उपर नहीं कि अध्याद्मिक शिक्षा कोई प्राप्त किया है, संस्कृत का बहुत बड़ा ज्याता है, तो उससे हमारा मंदिर चलेगा. प्रभुपाज जी जानते थे कि, प्रभु के प्रत भग्ति ही इस प्रचारकार में काम कर सकती है, विद्वान कुछ नहीं कर सकता है, तो उन्होंने कुछ उनको दिया नहीं, इसी प्रकार से हम प्रभुपाज जी के इस प्रांगण में आयोहे धन को, ऐसे ही सम्हालना चाहिए, आइसा नहीं सोचना चाहिए कि चलो अमें सत्ता मेली है तहम उडा दें एक एक पैसी का प्रभुपाज जी ने बहुत साउधानी से प्रयोग किया है उसी तरह से हम लोगों को भी प्रभुपाज जी के इस धन का अच्छी तरह से प्रयोग करना चाहिए दूरुपेयोग नहीं होना चाहिए इसलिए आज का जो चैप्टर इतना अच्छा है लगा मुझे कि मेरा मुझे तो लगा कि मैं बीच में रोने लोगूं प्रभुपाज जी ने कितना संगर्स किया है देश कल्याण के जीव कल्याण के लिए इसमें उनका कोई स्वार्थ नहीं था ये इतना बड़ा भव निर्मान करने के लिए प्रभुपाज जी का कोई स्वार्थ नहीं था उपने परिवार के लिए नहीं बना रह थे जीव क लेंड के लिए, साधु जो होता है, पर दुखे दुखी होता है. नारज जी पूरे पुर्थिवे ब्रवण करते थे, लेकिन जिसको अनाचार करते वे देखते थे, उस पर बड़ा दुखी होते थे. वो यह नहीं सोचते थे, यह बदमास आदमी मुझे मार देगा. पुरू हैं, ऐसे साधु हैं, मैं तुझे नेरे साधु नहीं जवानता हूँ. मैं तुझे भगवान के पहंगमर, भगवान के प्रतनिधित तो करने के लिए धराधाम पर आये है. पूरे बिस भर में आज तक कोई ऐसा साधु पैदा नहीं हुआ है, और पैदा होने वाला भी नहीं है. इसलिए जो भी लोग प्रभुपाजी के मंदिर में समर्पन हो रहे हैं, यह बहुत भागे साली हैं. यह पूरमजन में किनकी भक्ती है, यह सब के भागे में नहीं है, कितने करूड की जनता होगी बंबई में, ले कितने लोग भक्त बने हैं, कितने लोग मंगल आरती में आते हैं, कितने लोग दर्सन के लिए आते हैं, अगर उनको पता चल जा कि जुहू पे कोई हीरो आ रह या कोई बया रहा है, तो आप पुलिस का बंदोबस करना पड़ता है कि कुछ फ़म न गिर जाया, नहीं तो कोई अशी घटना न घट जाया। मगर इतने बड़े हीरो भगवान राधा राज बियारी यहां पे दर्सन देने के लिए चार बजे, साड़े चार बजे उपस्तित होते हैं, इसमें आने वाले कितने लोग हैं। कभी कभी पीछे मूड के देखते हैं कि सौ पचास लोग भगवान राधा राधा बियारी यहां दर्सन कर रहे हैं, यह बड़े भाग्यसाली है। बहुत से माताय जैसे आती है माला दिन बर बना रहे हैं, यह बड़े भाग्यसाली है। तो हमें किसी प्रकार से जो भी सेवा मिली है। ुसे बहुत शा अधानी से करना चाहे है कि मेरी सेवा में कोई गलती न हो जाए। मैं तो यही प्राभुपाच से प्रहत्ना करता हो कि मेरी अंतिन सांस तक आपकी सेवा करने का आऊसर मिले और कुछ नहीं चाहिए। तो प्रभुपाजी को समझने के लिए ये सभी नए भक्त लोग जितने हैं, फिर से पढ़ लीजेगा, बहुत ही ज्ञान की बात है, अब प्रभुपाजी के बारे में बहुत सारा आप लोगों को उपदेश मिल जाएगा, जिए भगवान की भक्ति करने के लिए ऐसा तो हम बार बार प्रभुपाजी के चरणों में नस्तक हो के सास्टंग परणाम करता हूं, प्रभुपाजी अपनी कृपा अपने भक्तों पर बनाये रखिया, ताकि अपनी भक्ती से विफलना हो. कभी-कभी बिचलित होते हैं, मन बिचलित होता क्योंकि हम भी संसार में आये हैं, ये माया रूपी संसार है, माया का अटेक होता है, या हम कभी इंसल्ट फील करते हैं कि हमें यह थार्टी ने यह कर दिया उसने यह कर दिया मैं भी उसकी बराबरी करूँगा क्यों मेरे को ऐसा बोला यह भक्ती नहीं है आप सहल होगे तो उस खुद बुला के कहेंगे कि भक्त बहुत गंभीर है अच्छा है और यह भक्ती कर सकता है हमें प्रतिद्वंदी नहीं होना चाहिए हम कभी भी जैसे अभी प्रभुपाजी ने बताया ने कि अजात सत्रू जिसका कोई सत्रू नहीं हो अजात सत्रू होना चाहिए तब जाके भक्ती हो सकते किसी को सत्रू नहीं बनाना चाहिए। सत्रू बनाने ऐसे भगवान का चwritten चुड़ के убड़ाइब еается। अुसातर का बारे में सोचता राता है। उसको काईसे गिराना, काईसे मारना, काईसे काणिए। तो चिंतन जहां होना चिंतन वहां से हड़ जाता है। अजात्सत्रुत। भक्ति के लिए अजात्सत्रुत रब्द जो है। बहुत गर्वित है। तो आप सब हमेशा बिनम्र भाव से भगवान की भक्ति करिए। लिए प्रभुपाज जीटना अधिक प्रढ़ कर सके उतना अधिक प्रणा करिये। हम तो आप लोग इसे उमर में बहुत काफी हो गए हैं लेकिन सुचता हूँ जितना बार मंदिर में आऊ भगवान प्रभुपाजी को पड़ाम करूँ भगवान को पड़ाम करूँ तो आप तो नवीवक्प आप तो हजार भार भी पड़ाम कर सकते हैं दिन बार तो जितना करेंगे उतना प्रभुपाजी की क्रिपार मिलेगे आपको और प्रभुपाजी के बताए हूए रास्ते पर चलेंगे आपकी भग्ति आजयायमर होगी और आपका लोग पर लोग दोनो ठीक हो जाएगा कभी मत सोचना कि हम क्यों बागवान के मंदिर में आ गए हैं यहां आपी भागे साली लोग आए हैं जो भी यह भक्त बने हैं यह बहुत पुर्व जन्म की मझे हैं एक छण पी राने का ऊसर मिला है तो प्रभुपाजी बता ते थे कि किसी का कदम एक दिन के लिए एक छण के लिए आता है größそうだ है तो ओ उसके पूरू जन्म की मझे है घा हो एक और प्रभुपाजी ये बताते थे कि जो मंदिर में दर्सन करने आते हैं, वो मंदिर के गेस्ट है, मेहमान है, उनका जहां तक हो सके आदर करना चाहिए, उनसे कभी गुष्षे से बात नहीं करना चाहिए, क्योंकि इतनी बारिस हो रही है, लेकिन बहुत भक्ता मैं देखता हो कि इतनी बारिस में आया दर्सन करने के लिए, तो स्रद्धा है, तभी तो आया है, हम लोग तो चाहिए में प्रभुपाजी के बैठे हैं, लेकिन वो चल के आया हैं, चाहिए बिरार से, बोरे बले चाहि बंबई के किसी कोने से आते हैं, तो उनको देख जाइए कि इनके अंदर भग्ती है, तभी तो इतनी बारिस में यहां तक भीक्ती हुया रहा है। उस सारे भग्त हैं, प्रभुपाद जी के प्रांगण में जो आते हैं, सब भग्ता हैं, उनका आदर करना चाहिए। यहीं सब्दों के साथ साहज समय भी हो गया। एक बात जोड से शेल प्रभुपाद जी का जैकारा लगा है आपनों शेल प्रभुपाद की जगत गुरु सेल प्रभुपाद की पूल प्रेमानन्दे रेक्ष्णा अबे ऋप्रेमान धर्हिं प्रेमान प्रेमान यहां आप यहां पूल यहां यहां है झाल झाल